हेलो फेंट्स मैं मंदीब सोगत करती हूँ आप सभी का अपने चनल पर फेंट्स आज की इस वीडियो में 40 साइस का बैक नेक डिजाइन माप लोके साथ शेयर करूंगे 40 साइस का तो इस डिजाइन को बनाने के लिए आप अपने साइस का अकॉर्डिंग डीप नेक का मेजरमेंट लीजेगा मैं 40 साइस का बैक पार्ट यहाँ पर कटिंग कर रही हूँ सबसे पहले एक लाइन ड्रो करके हमने नीचे से कपड़े को सीधा कर लेना है इस तरीके से इसके बार टोटल लंबाई लेंगे तो आपको जितना भी लैंट अपने ब्लाउस का तयार रखना है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप लीजेगा टोटल लंबाई मैंने रखी है 15 इंच 14 इंच लंबाई मुझे इसकी तयार रखनी है और डीपनेक के अकॉर्डिंग हमने शुल्डर लेने है साड़ी पाच इंच यहां से भी साड़ी पाच इंच पर मार्जिन के लिए मार्जिन आप चाहें तो दो इंच भी ले सकते हैं आदा इंच बार की तरफ लेते हुए हमने मार्किंग करनी है बार बाली लाइन से ही आर्मोल की गुलाई करनी है इसके बाद हमने यहां पर आर्मोल का शेव देना है कमर का मेजर्मेंट लेंगे कमर है चोती सिंच उसका चोता पागों का साड़े आट इंच देरिड़ इंच एक्स्टा मार्जिन और एकिंच एक्स्टा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए मार्किंग मैंने पूरा कर लिया है इसके बाद हमने करना है कटिंग तो इस तरीके से हम इसे कट करेंगे बेक पार्ट को मैंने मैंन का प्रेपर भी रखकर करड़ कर दिया है इसके बाद गले का मेज़ेमेंट लेंगे गले की चोड़ाई रखी है धाई इंच गले की टोटल लंबाई रखी है मैंने साड़ी दस इंच और नीचे सेन एक विट दिलिया है सवा तीन इंच गले की लंबाई और चोड़ाई आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं इसके बाद हमने सिंपल राउंड शेप यहाँ पर देना है इस तरीके से तो यहाँ पर आप मटका गला भी ड्रॉ कर सकते हैं आप अपनी पसंद से पान गला भी बना सकते हैं या फिर पंच कोनी नेक भी ले सकते हैं मैंने यहाँ पर रखा है सिंपल राउंड नेक और इससे कटिंग कर दिया है गले को कट करने की बाद अब पेपर पेस्टिंग लेंगे पेपर पेस्टिंग को डवल फोल करते हुए नीचे की तरफ रख लेना है और एसटी इस गले की मार्किंग करनी है बाहर की तरफ से आप अपनी परसंद से जितना भी आपका बॉर्डर ब्रॉड होता है इसके अकॉर्डिंग मार्किंग कीचेगा मैंने यहाँ पर पोना दो इंच पर किया है आप देड़ से दो इंच भी ले सकते हैं तो पूरा हमें राउंड शेप लेते हुए यहाँ पर मार्किंग कर देनी है इस तरीके से मार्किंग करने के बाद इसे कट कर लेंगे इस तरीके से कटिंग करने के बाद अब हमने करना है इसकी स्टिचिन तो मेन कपड़े को और रस्तर के कपड़े को साथ में अटेज करेंगे और यहाँ पर अच्छे से पिन के साथ इसे अटेज कर देना है सिलाई लगाने से पहले अब हमने सबसे पहले सिलाई गले के उपर लगा लेनी है तो इस तरीके से पूरे नेक पर सिलाई लगाएंगे अब बाहर की तरब से एक सिलाई लगाएंगे हाद से पिनेशिंग करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इस तरीके से स्लाई लगाने के बाद हमने जितना भी एक्टा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देना है ये दीखें इस तरीके से एक्टा फैब्री को कट करके निकाल देना है इसके बाद हमने लेना है बॉडर वाला पार्ट, बॉडर को हमने बराबर से रखकर यहां पर कटिंग कर लेना है, अब इन दोनों पार्ट को हमने जोड लेना है, बीच में एक सेंटर में सिलाई लगा देंगे, अब दिखिए अपने पेपर पेस्टिंग का जो नैकी इसे कट कर लेना है सरकर में, और पेपर पेस्टिंग को बॉडर के उपर रखकर रटेज करेंगे, दोनों तरफ से बराबर करते हुए, अगर फैबरिक कम होता है, तो बीच का जो फैबरिक निकलेगा, उसे कटिंग करक कि आप साइड में जोड सकते हैं, तो मैंने यहाप पर इस तरीके से सिलाई लगा कर इसे अटेज कर दिया है, आप प्रेस के साथ इसे कपड़ी के उपर पेस्ट भी कर सकते हैं, दोनों तरफ से अच्छे से सिलाई हमने लगा दीनी है, और साइड से जो एक्स्ट्रा होता है, तो यहाँ इसे ङूovy आप इसे वड हैं, अब सेंटर में मारकिंग कर लेंगे, इसन एक ब्लॉच पर भी और पेपर पेस्टिंग पर भी पेपर पेस्टिंग पेपर डवर फोल करते हुए हमने एक मार्किंग यहाँ पर कर देनी है अस्तर की तरफ से इसे अटेज करेंगी क्योंकि पलट के सीधी तरफ आएगा तो अस्तर वाली तरफ इसे रखना है सेंटर मार्किंग से सेंटर मार्किंग मिलाते हुए और इस तरीके से आपर सिलाई लगा देनी है इस तरीके से हमने आपर पूरे ही नेक पर सिलाई लगानी है पूरे ही नेक पर छोटे छोटे कर्ट लगा देंगे कट लगाने के बाद हमने एक सलाई इस तरफ करते हुए लगा देनी है यह देखे मैंने यहापर सलाई लगा दे है अब एक सलाई हमने बार की तरफ से भी लगा लेनी है अच्छे से बॉडो को बराबर करते हुए सेंटर से कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक छोटा कट लगाएंगे इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए सिलाई लगाती नहीं है चार इंच के लंबाई में दोनों तरफ से सिलाई लगा देंगे अब नीचे की तरफ अटेज करना है कमर पटी तो नीचे से आदा इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमने कमर पटी को लगाना है इस तरीके से और एक सिलाई पटी को इस तरफ करते हुए पटी की उपर लगा लेंगे फिर हमने कमरपटी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और एक सलाई उपर फिनिशिंग के साथ लगा देनी है अब गले के उपर मैं अटेज कर रही हूँ यहाँ पर लेस तो आप अपनी पसंद से कोई भी लेस यहाँ पर लगा सकते हैं तो सिंपल देखे मैं यहाँ पर इस तरही की से लेस को अटेज कर दिया है डोरी के साथ लटकन को यहाँ पर देखे हमने इस तरही की से अटेज कर लेना है इसी के साथ यह नएक डिजाइन बनके तयार हो गया है तो फेंट्स आपको आज का मेरा डिजाइन कैसे लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बिताईएगा वीडियो को लाइक शोय ज़रूर कीजिएगा चेनल को सस्क्राइब ज़रूर करें धन्यवाद